सकारात्मत सोच को आओ सारे भारत में फैलाएं सकारात्मत उर्जा का आओ सब में संचार कराएं ऐसा ना हो के हम अपनी जिम्मेदारी भूल न जाएं क्यों इंतजार करे हम किसी का आओ एक मश्याल जलाएं कई सपूत ऐसे बागी तेवर वाले हमारे नवजमान साथी खड़े हो गए तिनों ने भारत की आजादी का नारा फूंग दिया और यह सल्चला 1857 में शुरू नहीं हुआ इतिहास बहुत कम लोगों को मालूम है लेकिन इतिहास को आज की संस्किति को आज के बर्तमान समय को हमारे प्रसाशन की जिम्मेदारी बनती है कि नवजवानों को अवगत कराएं यह 1764 से शुरू हुआ 64 से पहला बंगार के अंदर बगावच हुई उसके बाद में फिर मंगल पांडे की उम्राव गिरी और उम्राव गिरी और एक मुझे ध्यामी आ रहा है मुस्लिम हमारे विरादर हुआ करते थे उनकी आगे वानी में हुआ उनको अंग्रेजों में तोब से बात करके उड़ा दिया फिर भी यहां के लोग धुके नहीं रुके नहीं सन 1857 की आदादी की लड़ाई का सुत्रपाच हुआ इसकी चर्चा सभी जगे आप लोग जानते हैं छासी की रानी लक्ष्मी भाई की आगे वानी में और मंगल पांडे की आगे वानी में और वह चिनगारी ऐसी धत की ऐसी धत की कि जब तक अंदोलन चलता रहा जब तक भ कच के अंदर मांगली नाम की एक जिगा पर पंडिस्याम किस भर्मा का जल्म हुआ पंडिस्याम किस भर्मा का इतिहास के पर्मों में छुप कर रहा गया लेकिन साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस देश के अंदर जब आदादी का आंदोलन शुरू हुआ तो दो तरह के अंदोलन कारी पैदा हुए एक अंदोलन कारी थे जो स्वराज मांग रहे थे एक अंदोलन कारी ऐसे थे जो संपूर्ण स्वराज मांग रहे थी जिन लोगों ने स्वराज मांगा अंग्रेजों के सासं के अंदर अपनी सरकारे बनाई उसमें मुसलीम लीग भी सामिन थी, उसमें देश में प्रधान मंत्री भी बने, उनको केवल अपने स्वार्थ की पूर्थी करनी थी, लेकिन दिन लोगों ने संपुर्ण स्वराज मांगा, उन लोगों ने अपने बलिदान दे दिया, अपने जान की आउती दे दि, जिसमें पंडित स्यांकिर से बर्मा का नाम सबसे उपर आता है, सादार भगत सिंह का आता है, सुबाज चंद्र भोस का आता है, सुखदेव का आता है, पंडित राम प्रदाद बिसमिला स्वाक उल्ला का आता है, ये लोग आजादी देखने के लिए नहीं दूखे, इन लोगों ने ऐसी चिं आता है, पंडित राम प्रसाद बिसमिला स्वाक उल्ला का आता है, पंडित राम प्रसाद बिसमिला स्वाक उल्ला का आता है, पंडित राम प्रसाद बिसमिला स्वाक उल्ला का आता है, पंडित राम प्रसाद बिसमिला स्वाक उल्ला का आता है, पंडित राम प्रसाद बि इसमिल अस्वाइब उल्लाखान इन लोगों ने कभी कंखुरा पनने का रखाप नहीं देखा इन लोगों ने नियू की लिट बनना चाहा और नियू की लिट बन करके पुरे स्वतत्र भारत की इमारत लोने रखे एक बात और याद रखे का बिल्टिंध नथा जाती है लेकि काथ सोने की थी की नहीं थी ये मुझे पता नहीं है लेकिन राम के आक्रमन के उसे साथ भी मवजूद है इतिहास इस बात का साक्षी है कहने का ताथ पर यह साथियों कि आप लोगों ने जो बलिदान दिया जिसने यह सोचा कि मुझे देश के लिए कुछ करना है वो इस द वो नहीं होते तो मैं इस दुनिया में नहीं होता होता क्या आप यहां बैठे होते आपके माबाप में होते तो आप यहां होते तो आज जिस सतत्र भारत में आप लोग बैठे हुए हैं देश के प्रधान मंत्री बनने वाले देश के अंदर मंत्री बनने वाले उनकी देन नहीं है उनकी देन्द है जिनों जो लोग खपा हो गए जिनों ने अपना जीवन बलिदान कर दिया और निव की इड बन गए उसमें पंडी स्यामकिल्ष बर्मा का नाम है स्याम किल्शिभर्मा हरस से निकल करके यूरोप जाते हैं स्वाम् 1 सरस्वती 90 के सामीत में आते हैं मतलम अधast it . इसलिए सोट में बथाना चाहूँगा इसलिए कि इस्याम कीशिभर्मा को जानिए। ृपने फूर्वजव के रूज़े जितने लोग परचे हैं, सबके परिवार के पूरवज कहीं लिए अपने बर्जाम दिये हैं, आज से सौंबर बने दो सकते हैं, लेकि उनका इधियास नहीं बना, इसले नहीं बना, उनको यहीं मारथ बनानी ची, आज आज देख रहे हैं, क्या लिए सानि मारत हैं, कैसे होगी, क्या होगी, कहां जाएंगे हम, अगर इसकी नियू हिलने लगे, तो हमारी दसा क्या होगी, यहां से भागने लगेंगे, वो लोग भागने वाले नहीं थे, कील के पत्थर बन गए सातियों, ऐसे महान पूर्चों को आज मैं अपने सद्धा समन अर्पित करता हूं, और उसमें से पंडिस्याम कि वर्मा एक थे, स्वामी देयानन सरफ शती चंद्र ने उनको यूरोप भेजा, पहला आदमी, आप सोचिएगा, अब आपके दर्मादे पर मैं आऊँगा, तो आप मुझे धगड़ा कर सकते हैं, मुझे ढाब सकते हैं, लेकिन मेरे गली में आ अगर आप सीना खोल करके मेरे साथ मेरे तो मैं आपको मर्द मानू, यह इस भारत माता का सपूद, ब्रिटेन में जाकर के बिटेन की चाती पर प्रिटी सरों के चाती पर अपना पाउं रख करके वहाँ, इंडिया हॉम रूच की अस्थापना किया, और एक नए हिजुस्त पर बाहदिया, भारत की आदादी के लिए ऐसे सपूद, राम स्याम किर्श बर्मा जी थी, उनको नयाय नहीं मिला, इसलिए नहीं मिला, कि इतिहास को दबा दिया गया, इतिहास में आगे को नहीं जो स्वार्थी लोग ते तो लाल्टी लोग ते, जिनको देश के अंदर रान मंत्री बनना था, ग्री मंत्री बनना था, मंत्री संत्री बनना था, ऐसे लोग आकर के चड़ बैठे, लाला लाजपतराय को कितने लोग जानते हैं, गोपाल किर्श गोखरे को कितने लोग जानते हैं, इस चर्चा में नहीं पड़ूँगा, लेकिन पंडिस स्याम किर प्रांडी की देन है मदल लाल धीघर आपने जाना होगा अंग्रेश में जाकर अंग्रेश की साथी ने को ली ठोग जिया वह भारत का समुद्रा मदल लाल और वह देन थी उसका निर्माद करने वाला उसका पंडिश्याम कुर्स पर मधी थे बीडी सावरकर, बिनायक दामोतर सावरकर, जो आज RSS वाले जिनका गर्वने रहे हैं, सावरकर का भी निर्माण करने वाला पंडि स्याम क्रिश्ट बर्मा था बीडि स्याम करने और एक ऐसा भारती जिसने पहली बार इंग्लेंड में जाके ब्रेटन में जाकर के अपनी पढ़ाई पूरी किया और वहां का पहला ग्रेजुट बना पहला हिंदुस्तामी ग्रेजुट आप फोर्ड इंवर्सिटी में, वहां से उन्होंने एम्रे किया, व अंग्रेजों के सासन की निव ला दिया अगर अब तुम बैठे लेशा का अंदोलन करने से लोग नहीं भागई जब अंग्रेजों ने देख लिया कि अब हम जितने यहाँ पर बैटे ही एक विजा करके यूरोप का दर्सन नहीं कर पाएगा हमारी अउलाद हम नहीं जा पाएगी तब भागे हैं दोस्तों हमारे उपर उन्होंने दया नहीं किया और वह इस्तिति पैदा करने वाली जो जमाती जो सहीदों की जमाती उसके अगुआ पंडिस स्यांक्रिश बर्माजी ते और उसके सैनिक सर्दार भगत सिंगा और सुबास्तन जो बहुत ऐसे लोग ते ऐसे हजारों लोग अपना जम निर्थावर कर दिए तब उसके बाद भ योगी कम मिलेंगे लेकि याद रखिएगा साथियों याद रखिएगा असत्य की ताकत बहुत होती है लेकिन उसकी उम्र बहुत चोटी होती है सत्य भले ही आद आपको दिखता हो कि उसकी सत्य की उम्र सास्वत है सास्वत मतलब हमेशा रहने वाली है और उसकी ताकत इध सब्सक्राइब अगर किसी के लगता है परिस्टि की वजए से आप कमजुर है नहीं आज मेरी बात याद रखिएगा डाप्तर शुरेंदर सिंग्गी बात को याद रखिएगा आप कमजुर नहीं है आपका वक्त कमजुर हो सकता है वेकिन आपके अंदर रोच मत भरी हुई ह कि आप कुछ भी कर सकते हैं, आवज सकता है अपने आपको पहचाने की, अपने अंदर राम, स्यांकिर्श बर्मा को ढोड़ने की, अपने अंदर सुभाज, चंद्रबोष, सहीद, भगत सिंगा और चंद्र सेकर, आदात को ढोड़ने की आवज सकता है, साथियों, मैं आपको तो इसलिए आउगत कराना चाहता हूँ कि आने वाले भारत का भोई सिक्या होगा, आप देख सकें अपनी खुली आंकों से, जब आप सड़क पर चलते हैं तो आपको पता लगता है आगे से कौन सी ट्रक आ रही है, कौन सा बहान आ रहा है, मुझे नुक्सान कर सकता है कि नह कर सकता है, आप देखते हैं कि नुक्सान नहीं कर सकता है, तो आप निस्चिंध हो करके जाते हैं, लेकिन जब आप देख रहेते हैं कि नुक्सान करने वाला है या मुझे चक्कर मारने वाला है, तो आप अपने बचाव करते हैं कि नहीं करते हैं, राश्ते से हटते हैं कि उसको हटाने की छंपता में आपके अंदर, अगर अगर होगी, तो सामने से उसको टक्कत मारके हटा भी सकते हैं, तो आने वाले भारत के भौषल के मेरे निर्माताओं, मेरे साथियों आने वाले भारत का भाउष से आपके हाथों में नहीं थे, आपको अपने ताकत को पहचानना होगा, आपको अपने आपको पहचानना होगा, और ने भारत के निर्माण में ऐसे बीर सहीदों का, ऐसे बीर सपुतों का, हमारे आज के भाग का उनको एसास कराना होगा जब रामचंद्र सिता जी की खोज के लिए बंदरों की सेना को भेजते हैं सारे लोग निरास हो जाते हैं समुझर के किनारे बैठ करकी सब लोगों ने अपनी अपनी ताकत का पर्चे दिया कोई बोला मैं आधे दूर पहुंचोंगा कोई थोड़ समर्थ है और अबास सुनते ही हन्मान जी अपनी ताकत को पहाचान गए लंका मगय सिता की खोज तो लगाया ही लगाये लेकिन लंका को इतना कमजोर बना दिये कि 10 दिन के अंदर पूरी लडाई पूरी हो गई रामर का पूरी नहीं हो सकता मुस्तकत बिल की चादर को मैं अतर बुन नहीं सकता तेरा ताना जरूरी है तो मेरा बाना जरूरी है साथियो बहुच ज़्यादा कुछ ने कहते है अशे बीर सपुतों के च्रणों में मैं साधन नमन करते हैं आप लोगों से अनुद كता कहता हूँ और दिका पिड़ी को लक्ष मेरा करके अपनी ताकत क को पहचानिये अपने कर्तब को पहचानिये और अपने हसले बुलंद करके इस ने भारत के निर्मान में कूज पढ़िए जूज पढ़िए परड़ाम क्या होगा इसकी चिंता मत करिए सत्य का परड़ाम हमेशा सुखदाई होता है सत्य का परड़ाम हमेशा सुखदाई होता ह झाय है, झाय है, झाय है झाय है, झाय है झाय है झाय है झाय है झाय है